तो लास्ट वीडियो में हमने HTML forms के बारे में सीखा था, जो भी इनपुट्स है और एट्रीब्यूट्स है वो किस तरह से आप यूज़ कर सकते हो वो हमने देखा था। ये उसी का सेकेंड पार्ट है। अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो आप उसको देख लो, फिर इस वीडियो को आप कंटिन्यू कर सकते हो। तो फर्स्ट हम देखते हैं Input Types. तो आपको मल्टीपल Input Types मिल जाते हैं HTML में, जैसे कि बटन हो गया, चेकबॉक्स, कलर, डेट हो गया, ईमेल्स हो गया, फाइल हो गया। अगर आपको फाइल अपलोड का ऑप्शन ऐड करना है तो आप इस इनपुट टाइप का यूज़ कर सकते हो। और इन इस जैसे आपको और भी बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि पासवर्ड हो गया, इमेज हो गया। अगर आपको फॉर्म को रीसेट करना है तो रीसेट का भी आपको टाइप मिल जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि आप Min And Max attribute को किस तरह से यूज़ कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैंने एक फॉर्म बनाया है, इसमें मैंने लिखा है कि एंटर डेट बिफोर 1980। तो यहाँ हमने इनपुट टाइप में यहाँ पे मैक्स को सेट किया है, मैक्स एट्रीब्यूट को। यहाँ पे मैंने लिखा है 1980, ओके, यहाँ पे मैंने डेट सेट कर दिया है। तो मैक्स से होता क्या है, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे ये डेट वाला ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। जैसे यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, मुझे कोई डेट को अपडेट करना होगा तो मैं 1980 से पहले का डेट अपडेट करूँगा। मतलब जैसे कि यहाँ पे मैंने एक और एग्जांपल दिया है, जैसे मैंने यहाँ पे मैक्स सेट किया है 1980। अगर किसी को यहाँ पे डेट अपडेट करना होगा तो वो 1980 कर सकता है, 79 कर सकता है, 78, उससे पहले का जितना भी होगा ना वो डेट को अपडेट कर सकता है, लेकिन 1980 से ऊपर वो नहीं कर सकता। नेक्स्ट आपका है मीन, यानी कि मिनिमम हो गया। यहाँ पे मैंने एक डेट सेट किया है 2024। तो अगर जो भी यूज़र यहाँ पे डेट को अपडेट करने जाएगा तो वो 2024, 2025, 26 हो गया या आगे जितने भी डेट्स आएंगे उनको सबको अपडेट कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले का वो अपडेट नहीं कर सकता। जैसे कि 2023 हो गया, 22 हो गया, या जितने भी इससे पहले के डेट है जैसे कि 2024 के पहले के, तो उसको अपडेट नहीं कर सकता। एक और एग्जांपल दिखा देता हूँ मैं आपको। यहाँ पे जैसे मैंने मिनिमम 1 लिखा है, मिन 1 और मैक्स 5। अगर किसी को यहाँ पे अपडेट करना होगा क्वांटिटी को तो मिनिमम वो 1 कर सकता है, 1 से कम नहीं कर सकता, मतलब 0 नहीं कर सकता, क्योंकि हमने मिनिमम 1 लिखा है, यानी कि 1 उसको करना ही करना है यहाँ पे। या मैक्स ज़्यादा से ज़्यादा वो 5 को अपडेट कर सकता है। अगर वो यहाँ पे 6 ऐड करेगा तो वो ऐड नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट हमारा है placeholder attribute. तो इसको हम इनपुट में लिखते हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा है placeholder. आपको उस placeholder में जो भी नेम ऐड करना है वो आप कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैंने एंटर यूज़र नेम किया है तो आपका जो इनपुट फील्ड होगा उसमें भी सेम इस तरह का नेम आ जाएगा। नेक्स्ट हमारा है रिक्वायर्ड एट्रीब्यूट। तो रिक्वायर्ड एट्रीब्यूट हम इनपुट में इस तरह से लिखते हैं रिक्वायर्ड। अब इससे फ़ायदा क्या होता है, जैसे कोई यूज़र आपकी website पे आता है और आपके फॉर्म में वो कुछ ऐड ही नहीं करता, वो डायरेक्ट सबमिट करने जाता है ना, तो उसको इस टाइप का मैसेज मिल जा-, जाता है। तो जो यूज़र होगा वो जब तक ऑल फील्ड को फिलअप नहीं करता है, उसमें डाटा नहीं ऐड करता है, तब तक जो फॉर्म होगा वो सबमिट नहीं होगा, उसको इस टाइप का मैसेज आता ही रहेगा।
नेक्स्ट हमारा है स्टेप एट्रीब्यूट। तो स्टेप एट्रीब्यूट को हम इनपुट में इस तरह से लिखते हैं, स्टेप इक्वल टू और उसमें हम नंबर ऐड करते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक इनपुट फील्ड बनाए हैं और जैसे इसमें मैं स्टेप इक्वल टू थ्री लिखूँगा और जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मुझे अप एंड डाउन का एरो शो होगा। अगर मैं यहाँ पे अप पे क्लिक करता हूँ तो हम हमने जो यहाँ पे स्टेप में जो नंबर लिखा है वो बाय डिफ़ॉल्ट मतलब यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा मेरे यहाँ पे टॉप एरो पे क्लिक करने पे। और जैसे मैं यहाँ पे डाउन पे क्लिक करूँगा तो वो ज़ीरो हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है ऑटो कंप्लीट एट्रीब्यूट। तो ऑटो कंप्लीट को हम इस तरह से लिखते हैं फॉर्म में auto complete equal to on. अगर आपको इसको ऑन करना है तो ऑन लिखो, या आप ऑटो कंप्लीट को अगर ऑफ करना है तो आपको इसको ऑफ यहाँ पे लिखना पड़ता है। तो ऑटो कंप्लीट से आपको फ़ायदा क्या होता है, जैसे आप किसी website पे जाते हो फर्स्ट टाइम और वहाँ पे कुछ आप डाटा ऐड करते हो फॉर्म में, उसको सबमिट करते हो, जैसे कि लॉगिन हो गया या रजिस्ट्रेशन हो गया, और बाद में आप फिर उस website पे जाते हो तो जब आप उस फील्ड पे क्लिक करते हो तो आपको सजेशंस आ जाते हैं, ब्राउज़र आपको सजेशन दे देता है। नेक्स्ट हमारा है विजिबल वैल्यू। तो विजिबल वैल्यू को हम सिलेक्ट में यूज़ करते हैं। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था फॉर्म के कि आप ऑप्शंस को कैसे यूज़ कर सकते हो, तो वहाँ पे आपको ड्रॉप डाउन का ऑप्शन मिल जाता था। उसी सिलेक्ट में हम यहाँ पे साइज़ का भी यूज़ करते हैं और यहाँ पे हम नंबर ऐड करते हैं। तो जो भी आप यहाँ पे नंबर ऐड करते हो तो आपको इस तरह का आउटपुट मिल जाता है, मतलब इस टाइप का आपको ड्रॉप डाउन मिल जाता है। यहाँ पे आप जितने नंबर ऐड करोगे वो बाय डिफ़ॉल्ट आपको उस तरह का यहाँ पे सिलेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है। अभी आपको इतना समझ में नहीं आएगा, प्रैक्टिकल करोगे तो आपको ये और समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट हमारा है मल्टीपल एट्रीब्यूट। अगर आपको आपके जो ऑप्शंस है उसमें से अगर कुछ ऑप्शंस को सिलेक्ट करना है तो उसके लिए हम मल्टीपल का यूज़ करते हैं। तो आपको बस सिलेक्ट में मल्टीपल लिखना होता है। और अगर आपको आपका जो फॉर्म है उसमें से अगर कुछ ऑप्शन को सिलेक्ट करना है तो आपको बस आपके कीबोर्ड पे कंट्रोल प्रेस करना होता है और आपको माउस से क्लिक करना होता है। तो आपको जो भी ऑप्शंस सिलेक्ट करने होंगे ना वो सिलेक्ट हो जाते हैं कुछ इस तरह से आपको। नेक्स्ट हमारा है Textarea एलिमेंट। तो इसका जो यूज़ होता है वो ज़्यादातर हम मैसेज में करते हैं, या अगर आप कोई ब्लॉग बना रहे हो और उसमें आपको कोई कंटेंट ऐड करना है जिसका जो कंटेंट का जो साइज़ है वो ज़्यादा है, तो उसके लिए हम यहाँ पे Textarea का यूज़ करते हैं। तो Textarea में आपको मल्टीपल यहाँ पे इनपुट यहाँ पे आप फील्ड्स आप इसमें मिल जाते हैं आपको। इसको ऐड करने का सिंटैक्स देख लेते हैं। आपको यहाँ पे लिखना होता है Textarea, फिर लास्ट में आपको Textarea को क्लोज भी करना होता है और इस Textarea को आप एक नेम भी दे देते हो, ओके। और उसके आगे आपको लिखना होता है कि आपको कितनी रो चाहिए, तो उतने आपको यहाँ पे अगर जैसे टेन यहाँ पे सेट किया है तो आपको टेन यहाँ पे रोज मिल जाएंगे। और यहाँ पे आपको कितने कॉलम्स चाहिए तो उसके लिए हम कॉल्स लिखते हैं और नंबर ऐड करते हैं। तो कॉलम्स को आपका जो Textarea है उसको एक विड्थ मिल जाती है।
नेक्स्ट हमारा है Action एट्रीब्यूट। जैसे आपने कोई एक फॉर्म बनाया है कॉन्टैक्ट का, और जब यूज़र उसमें जाता है उस कॉन्टैक्ट फॉर्म को फिलअप करके जब सबमिट करता है तो सबमिट होने के बाद आपको क्या क्या Action देना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे फॉर्म में Action लिखना होता है। मतलब जैसे यूज़र सबमिट करेगा तो आपने जो भी यहाँ पे Action लिखा होगा, जैसे यहाँ पे contact dot P H P लिखा है, तो इस पी एच पी में जो भी हमने पी एच पी का कोड लिखा है तो सबमिट होने के बाद इस फॉर्म में वो रिक्वेस्ट चली जाएगी और आपका जो मेल होगा वो सेंड हो जाएगा।
और नेक्स्ट हम देखते हैं कि गेट और पोस्ट में डिफरेंस क्या होता है। दोनों का यूज़ हम डाटा भेजने के लिए करते हैं, डाटा सेंड करने के लिए करते हैं। लेकिन जो हम अगर आप पोस्ट का यूज़ करते हैं तो हमारा जो डाटा होता है वो एनक्रिप्टेड रहता है, एनक्रिप्टेड हो में सेंड होता है। और अगर हम गेट यूज़ करके अगर डाटा को भेजते हैं तो हमारे ब्राउज़र का जो टैब रहता है उसमें वो डिस्प्ले हो जाता है, वहाँ पे यूआरएल फॉर्मेट में वो वहाँ पे आ जाता है। तो गेट इतना सिक्योर नहीं होता है, हम गेट का ज़्यादातर यूज़ Forms में नहीं करते हैं।
तो नेक्स्ट हमारा है E N C type attribute. तो आपने देखा होगा कि जब भी आप कोई फॉर्म बनाते हो तो उसमें आप अगर आप फाइल का यूज़ करते हो, जैसे कि फाइल अपलोड हो गया, इमेज अपलोड हो गया, तो उसके लिए आपको ए एन सी टाइप का यूज़ करना होता है। आपको लिखना होता है A N C type equal to double quote में मल्टीपार्ट स्लैश फॉर्म डाटा। तो ये जो एट्रीब्यूट है ये आपके फॉर्म डाटा को इनकोड करने का काम करता है। जब भी आप अपने फॉर्म में फाइल्स अपलोड करना चाहते हो, या इमेज हो गया या वीडियो हो गया, तो उसके लिए आपको ए एन सी टाइप का यूज़ करना होता है। तो फर्स्ट हम इनपुट के बारे में देखने वाले हैं, जितने भी input types है वो हम देखने वाले हैं। तो हमारा फर्स्ट इनपुट टाइप है, तो उसके लिए हम लिखेंगे इनपुट टाइप, डबल कोट में आपको ऐड करना होगा टाइप का नेम। तो फर्स्ट हम देखते हैं बटन, यहाँ मैं लिखता हूँ बटन, और इस बटन को आपको वैल्यू भी ऐड करनी है, जैसे कि यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सबमिट। ओके, तो ये हमारा बटन आ चुका है। तो अगर आपको फॉर्म में बटन ऐड करना है तो इस तरह से आप कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं पासवर्ड। अगर आपको एक पासवर्ड का फील्ड बनाना है तो आप लिखते हैं यहाँ पे पासवर्ड, तो इस टाइप का आपको यहाँ पे फील्ड आ जाएगा। अगर आप इसमें कुछ लिखते हो तो आप जो भी लिखोगे वो यहाँ पे शो नहीं होगा, यहाँ पे आपको डॉट डॉट आ जाएगा। तो इसके लिए आप पासवर्ड फील्ड का यूज़ करते हो। अगर आपको डेट ऐड करनी है तो यहाँ पे आपको लिखना होता है डेट, तो यहाँ पे डेट आ जाएगी। आपको जो भी डेट चाहिए वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको टाइम ऐड करना है तो टाइम का यूज़ कर सकते हो, तो यहाँ से आप टाइम को भी अपडेट कर सकते हो। अगर आपको फाइल को ऐड करना है तो यहाँ आपको लिखना होता है इनपुट टाइप फाइल, तो आपको यहाँ पे फाइल का ऑप्शन आ जाता है कुछ इस तरह से। तो यहाँ से आप जो है फाइल ऐड कर सकते हो इस तरह से। नेक्स्ट हम देखते हैं इनपुट टाइप कलर।
तो यहाँ से आपको कलर का ऑप्शन में आ जाएगा इस तरह से, आप यहाँ पे कलर सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको इनपुट फील्ड में नंबर ऐड करना है तो आप यहाँ पे आपको लिखना होता है नंबर, तो आप यहाँ पे नंबर ऐड कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे इस तरह से भी ऐड कर सकते हो या टाइप करके भी आप ऐड कर सकते हो नंबर। नेक्स्ट हम देखते हैं Min And Max attribute का आप किस तरह से यूज़ कर सकते हो। तो फर्स्ट हम एक लेबल बना लेते हैं, लेबल। यहाँ पे मैं लेबल लेता हूँ बिफोर। ओके, ये लेबल आ चुका है। अब इसमें हम डेट का यूज़ करते हैं, इनपुट टाइप डेट। तो यहाँ पे डेट का ऑप्शन आ गया है, आप देख सकते हो। यहाँ से डेट आप चेंज कर सकते हो, अपडेट कर सकते हो। नेक्स्ट हम देखते हैं कि आप मैक्स का कैसे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको लिखना होता है मैक्स, और इसमें मैं एक डेट ऐड कर देता हूँ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ टू थाउजेंड टेन ट्वेल्व, ये अप, ये अपना मंथ हो गया आपका, और ये लास्ट में हम थर्टी फर्स्ट ये डेट को ऐड कर देते हैं। ओके, तो फर्स्ट आपका ये डेट हो गया, ये आपका मंथ हो गया और ये आपका ईयर हो गया। अब इसको मैं रिफ्रेश करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे डेट सेलेक्ट करने जाऊँगा ना, तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे 2010 तक ही हमको डेट शो कर रही है। 11, 12, 13, 20, 23 या 2024 वगैरह ये डेट नहीं शो कर रही, क्योंकि हमने यहाँ पे मैक्स किया है। मतलब मैक्स हमको यहाँ पे 2010 तक ही यहाँ पे डेट शो होंगी मैक्स यूज़ करने से। तो 10 से पहले की जितने भी डेट्स होंगी उन सबको हम अपडेट कर सकते हैं, लेकिन बाद में जितनी भी डेट्स आएंगी उनको हम अपडेट नहीं कर सकते। तो मैक्स में यही होता है, आप जो भी मैक्स में डेट यहाँ पे शो करते हो आप उस डेट तक ही डेट को अपडेट कर सकते हो। नेक्स्ट अगर आप, मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ और हम मीन का यूज़ करके देख लेते हैं। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आफ्टर, और यहाँ पे मैं यूज़ करता हूँ मिनिमम यानी कि मीन, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मंथ जनवरी। ओके, मैं रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ आपको, और यहाँ पे मैं बी आर का यूज़ कर लेता हूँ। ओके, अब जैसे मैं यहाँ पे डेट को अपडेट करने जाऊँगा तब देखो अभी क्या होता है। आप देख सकते हैं जैसे मैं यहाँ पे डेट को सिलेक्ट करने जाऊँगा तो मुझे यहाँ पे 2024 तक ही यहाँ पे शो कर रहे हैं, मतलब 25 शो हो रहा है, 6 हो रहा है, आगे जितने भी आने वाले डेट्स है वो सब शो हो रहे हैं, लेकिन इससे पहले का 2024 के पहले का यहाँ पे डेट शो नहीं हो रहा है। जैसे कि 23 हो गया, 2010 हो गया, 12 हो गया, यहाँ पे ये शो नहीं हो रहा है। तो मीन से यही होता है कि आप मिनिमम जो भी वैल्यू आप यहाँ पे सेट कर सक करते हो उससे आगे का आप डेट यहाँ पे अपडेट कर सकते हो। जैसे कि मीन यहाँ पे सेट किया तो 2024 के आगे के जितने भी डेट्स है उन सबको अपडेट कर सकते हो। और मैक्स में क्या होता है, अगर जो भी डेट आप यहाँ पे ऐड करते हो वहाँ तक कि आप उस डेट को अपडेट कर सकते हो। तो ये डिफरेंस होता है दोनों में, मीन और मैक्स में। नेक्स्ट हम देखते हैं placeholder को। तो यहाँ पे मैं एक लेबल ऐड कर देता हूँ फर्स्ट नेम, और यहाँ पे हम कर देते हैं इसको टेक्स्ट, इसको मैं यहाँ पे हटा देता हूँ यहाँ से। ओके, नेक्स्ट अगर आपको इस बॉक्स में कुछ ऐड करना है तो उसके लिए आप placeholder का यूज़ करते हो। तो आपको यहाँ पे लिखना होता है placeholder, और आपको जो भी टेक्स्ट ऐड करना है वो है यहाँ पे आप कर सकते हो। तो यहाँ आपको कुछ भी ऐड कर सकते हो, जैसे कि एंटर your first name. तो आप जो भी इस placeholder में ऐड करते हो तो वो आपके इस फील्ड में शो हो जाता है। तो ये आप देख सकते हो enter your first name. Okay, तो आप ऐड कर सकते हो। तो इससे यूज़र को पता चल जाता है कि हाँ मुझे यहाँ पे नेम ही ऐड करना है। लेबल से वैसे भी पता चल जाता है, लेकिन placeholder का भी हम यूज़ करते हैं फॉर्म में। नेक्स्ट हम देखते हैं कि आप रिक्वायर्ड का किस तरह से यूज़ कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैंने एक फॉर्म बनाया है और यहाँ पे मैंने फर्स्ट नेम से एक फील्ड बनाया है और यहाँ पे बटन को भी ऐड किया है। तो मैं चाहता हूँ कि जब तक ये फॉर्म फिलअप ना हो, ये फॉर्म सबमिट ना हो, तो उसके लिए हम यहाँ पे इनपुट में लिखते हैं, यहाँ पे लास्ट में लिखेंगे हम रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड का यूज़ करेंगे। ओके, कोई यहाँ पे डायरेक्ट फॉर्म को सबमिट करने यहाँ पे जाता है तो उसको इस टाइप का मैसेज मिल जाता है कि please fill in this field. तो जब तक वो यहाँ पे डाटा ऐड नहीं करेगा तब तक उसका जो फॉर्म होगा वो सबमिट नहीं हो पाएगा। तो ये सबमिट हो चुका है। तो इस तरह से आप जो है रिक्वायर्ड का यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट हम देखते हैं कि Forms में Action और मेथड्स आप किस तरह से लिखते हो और इनका यूज़ क्या होता है। तो जैसे यहाँ पे मैंने एक फॉर्म को बनाया है और इसमें मैं कुछ ऐड करता हूँ और इसको मैं सबमिट कर देता हूँ। तो सबमिट करने के बाद आपको जो डाटा है वो कहाँ पे भेजना है, किस फाइल पे भेजना है, तो उसके लिए हम Action का यूज़ करते हैं। तो अभी ये यहाँ पे कुछ आ नहीं रहा है, मतलब सबमिट तो हो रहा है लेकिन हमने यहाँ पे Action सेट नहीं किया है। तो Action सेट करने के लिए आपको यहाँ पे फॉर्म में लिखना होता है action equal to double quote में आपको यहाँ पे फाइल का नेम ऐड करना होता है। जैसे कि ये जब फॉर्म सबमिट होगा तो ये जो डाटा होगा फॉर्म का आप कहाँ पे भेजना चाहते हो, तो यहाँ पे मैं लिख दूँ, लिखता हूँ contact dot P H P. Okay, और इसका आपको मेथड भी लिखना होता है। तो यहाँ पे हम मेथड लिखेंगे पोस्ट। ओके, जब भी आपको डाटा को भेजना होता है तो उसके लिए आप पोस्ट यूज़ करते हो, और डाटा को आपको अगर डाटाबेस से अगर website पे अगर शो करना है तो आप गेट का यूज़ करते हो। तो contact dot P H P नाम से कोई फाइल तो नहीं बनाए, हम एक फाइल बना लेते हैं यहाँ पे, एक न्यू फाइल। ओके, तो यहाँ पे मैं कुछ ऐड कर देता हूँ, मेल सेंड। ओके, तो जैसे मैं इस फॉर्म को सबमिट करूँगा यहाँ पे कुछ लिख के, तो ये जो डाटा होगा ना वो इस कॉन्टैक्ट वाले फाइल पे सेंड हो जाएगा, इस फाइल पे, इस Action पे। तो यहाँ पे मैं आप क्लिक करता हूँ सबमिट पे, तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो है ये कॉन्टैक्ट वाली फाइल ओपन हो चुकी है और हमारे यहाँ पे मैसेज भी डिस्प्ले हो चुका है। तो अभी ये सेंड तो नहीं हो रहा है हम, क्योंकि हम अभी जस्ट चेक कर रहे हैं, अभी हम सीख रहे हैं यहाँ पे कि ये किस तरह से Action वर्क करता है। तो अगर आपको मेल सेंड करना है तो आपको पीएचपी के फाइल में मेल का कोडिंग करना पड़ेगा, तो वो आगे हम सीख लेंगे। बस हम देख रहे हैं यहाँ से कि Action का यूज़ हम किस तरह से कर सकते हो। तो अगर आपको कुछ भी यहाँ से सेंड करना होता है फॉर्म में, फॉर्म के थ्रू, तो वहाँ पे हम Action का यूज़ करते हैं। और आपको जिस फाइल में भी डाटा भेजना होता है, जैसे कि यहाँ पे जो हमने यहाँ पे नेम ऐड किया है, तो ये जब सबमिट करेंगे तो जो नेम होगा वो इस फाइल में आ जाएगा और इस फाइल के थ्रू वो आगे प्रोसेस हो जाएगा। और अगर यहाँ पे मैं गेट का यूज़ करूँगा तो गेट में क्या होगा, जैसे मैं यहाँ पे कुछ ऐड करता हूँ तो यहाँ पे हमने जो नेम सेट किया है फील्ड में नेम, तो वह यहाँ पे वो नेम आ चुका है और इक्वल टू हमने जो डाटा भेजा था वो यहाँ पे आ चुका है। तो यही होता है डिफरेंस गेट गेट और पोस्ट में। नेक्स्ट हमारा है Textarea. जैसे यहाँ पे मैंने एक फील्ड बनाया है, अगर मैं यहाँ पे कुछ ऐड करता हूँ तो ये तो ऐड हो रहा है, लेकिन मेरे पास अगर बहुत सारा डाटा है जिसको मुझे ऐड करना है तो उसके लिए हम Textarea का यूज़ करते हैं, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फर्स्ट हम यहाँ पे लिखते हैं Textarea, फिर उसके बाद हम Textarea को क्लोज कर देंगे स्लैश Textarea लगा के, ओके। और आपको जो भी यहाँ पे मैसेज ऐड करना है कर सकते हो, अगर मैं आप मैसेज ऐड नहीं करोगे तो भी चल जाएगा, ओके। और इसके अंदर आपको लिखना होता है कि आपको इसमें कितने रोज ऐड करने हैं या कितने कॉलम्स ऐड करने हैं। तो फर्स्ट हम इसको नेम देते हैं, नेम दे देते हैं यहाँ से। तो यहाँ पे मैं नेम ऐड कर देता हूँ मैसेज, और यहाँ पे मैं रो ऐड कर देता हूँ, रोज हो गए हमारे टेन रोज हो गए। और यहाँ पे मैं कॉल सेट कर देता हूँ, तो कॉल से इसको विड्थ मिल जाएगी। अब हम इसको रिफ्रेश करके देख लेते हैं, ये हमारा Textarea यहाँ पे आ चुका है। तो अगर मुझे मल्टीपल लाइंस अगर चाहिए होंगी तो मैं वो Textarea के थ्रू कर सकता हूँ। अगर मुझे मेरे पास अगर मल्टीपल डाटा है, अगर मेरे पास बहुत सारा डाटा है जो मुझे भेजना है तो उसके लिए हम Textarea का यूज़ करते हैं। तो नेक्स्ट हम साइज एंड मल्टीपल एट्रीब्यूट के बारे में देखते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक लेबल ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे मैं लिखता हूँ चूज प्लान, ओके। तो ये हमारा लेबल आ चुका है और इसमें मैं अब सिलेक्ट को ऐड कर देता हूँ, सिलेक्ट, और इस सिलेक्ट के अंदर हम ऑप्शंस को ऐड करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ऑप्शंस, और यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ फर्स्ट मंथ, और इसी को मैं कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ, ओके।
ओके, तो जो ऑप्शंस हमने ऐड किए वो यहाँ पे शो हो रहे हैं। और जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे ड्रॉप डाउन का ऑप्शन मिल जाता है। तो मुझे अब क्या करना है कि मैं चाहता हूँ कि जैसे ये पेज रिफ्रेश हो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे दो वैल्यू यहाँ पे डिस्प्ले हो जाए और उसके बाद मैं मैनुअली यहाँ पे इसको क्लिक करके यहाँ पे सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो अगर मुझे वैसा करना है तो मैं लिखूँगा सिलेक्ट के आगे साइज़ और साइज़ में लिखूँगा टू। तो टू लिखने से क्या होगा, यहाँ पे फर्स्ट और सेकेंड मंथ यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे डिस्प्ले हो चुका है और मुझे और कोई चाहिए होगा तो यहाँ से मैं इसको सिलेक्ट कर सकता हूँ। ओके, अगर मैं यहाँ पे लिखूँगा फोर तो यहाँ पे फोर ऑप्शन डिस्प्ले हो जाएंगे। तो ये फोर ऑप्शन यहाँ पे डिस्प्ले हो चुके हैं। अब मैं ये चाहता हूँ कि जैसे मैं यहाँ पे सिंगल ऑप्शन ही सिलेक्ट कर पा रहा हूँ, अगर मैं यहाँ पे कीबोर्ड पे कंट्रोल भी प्रेस करूँगा ना तो यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन सिलेक्ट नहीं होंगे। तो मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन जो जो यहाँ पे मैंने दिए हैं वो यूज़र सिलेक्ट कर सके। तो उसके लिए यहाँ पे मैं लिखूँगा मल्टीपल, बस यहाँ पे मुझे लिखना है मल्टीपल। ओके, मैं रिफ्रेश करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करता हूँ मेरे कीबोर्ड पे और जैसे यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ आप देख सकते हो मुझे जो भी ऑप्शन चाहिए होंगे मैं यहाँ से सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो मल्टीपल से आपको ये फ़ायदा होता है कि आप जो ऑप्शन यूज़र को दे रहे हो वो अपनी मर्जी से यहाँ पे सिलेक्ट कर सकता है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि आप स्टेप एट्रीब्यूट को किस तरह से यूज़ कर सकते हो। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक इनपुट फील्ड बना लेता हूँ। इनपुट, यहाँ पे मैं लिखूँगा इनपुट टाइप नंबर। ओके, तो ये हमारा फील्ड आ चुका है। ओके, अब मैं ये चाहता हूँ जैसे ही कोई यूज़र इस वाले एरो पे क्लिक करे तो वहाँ पे उसको डिफ़ॉल्ट जो वैल्यू है वो शो हो जाए। जैसे यहाँ पे अभी वन टू थ्री हो रहा है, अगर नीचे जा रहा हो तो ये माइनस में शो हो रहा है। तो ये उसके लिए मैं यहाँ पे लिखूँगा स्टेप और यहाँ पे मैं लिखता हूँ थ्री। ओके, अब मैं इसको रिफ्रेश करके आपको दिखा देता हूँ। अब जैसे ही मैं यहाँ पे इस एरो पे क्लिक करूँगा, डिफ़ॉल्ट जो हमने यहाँ पे स्टेप लिखा है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे मैं एरो पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे थ्री हो चुका है। अगर मैं नीचे जाऊँगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे इलेवन करता हूँ तो ये इलेवन से स्टार्ट हो जाएगा यहाँ से। ओके, तो ये देखिए इलेवन यहाँ पे आ चुका है।